रेडी है ये tasty, spicy and thick green chutney. अगर आप ये चटनी बनाना सीख गए, जिसको बनाना बहुत ही आसान है, तो आप किसी भी खाने का टेस्ट डबल कर सकते हैं। ये फ्लेवरफुल एकम्पनीमेंट को as a side dish serve कर सकते हैं या फिर आप किसी भी सैंडविच पे एज अ स्प्रेड यूज़ कर सकते हैं। और भी बहुत तरीके हैं इसे यूज़ करने के, किसी भी चाट में, काठी रोल के साथ, सैंडविचेस में, इंडियन स्टाइल बर्गर, स्नैक्स, बहुत ही tasty लगती है ये hari chutney. स्वागत है दोस्तों आपका अपने चैनल sgfoodworld में। तो आज मैं लाई हूँ यही स्पेशल अकम्पनीमेंट जिसका नाम है hari chutney. रेसिपी की शुरुआत करने से पहले sgfoodworld को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही साथ बेल बटन भी प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आपको सबसे पहले मिल पाएँ। चटनी बनाने के लिए आपको चाहिए 100 ग्राम hara dhaniya, एक नींबू, एक मीडियम साइज़ adrak ka tukda, एक moti hari mirch। मिर्च की हेड एंड टेल कट कर देंगे। मसालों में हमें चाहिए एक चौथाई टीस्पून नमक, एक टीस्पून जीरा, एक चौथाई टीस्पून काला नमक और चुटकी भर हींग। इंग्रेडिएंट सारे रेडी हैं। अब मिक्सी लेंगे और उसमें ऐड करेंगे hara dhaniya. मैंने यहाँ पे छोटा जार लिया है इसलिए मैं थोड़ा-थोड़ा करके hara dhaniya पीसूँगी, आप एक बारी में भी पीस सकते हैं। मिर्च इसमें डाल देंगे। अगर आपको ये चटनी तीखी बनानी है तो moti mirch की जगह आप बारीक वाली मिर्च भी ले सकते हैं। साथ ही ऐड कर देंगे अदरक के टुकड़े, काला नमक। काला नमक से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। जीरा भी ऐड कर देंगे, सफ़ेद नमक, हींग। हींग बहुत ही अच्छी होती है डाइजेशन के लिए, तो इसको hari chutney में ज़रूर ऐड करें। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। एक बहुत अच्छी टिप देती हूँ मैं आपको, अगर आपको इस चटनी को हरा रखना है ज़्यादा दिन के लिए तो इस समय आप 2 ice cubes डाल दें और इसी टाइम पे एक नींबू का रस भी डाल दें। ये दोनों चीज़ें करने से चटनी ज़्यादा दिन तक हरी रहती है। अब जार बंद कर देंगे और इसे ब्लेंड कर लेंगे अच्छे से थोड़ी देर के लिए। अगर आप इस चटनी को स्टोर करके रखना चाहते हैं तो फ्रिज में आप 3 से 4 दिन के लिए स्टोर कर सकते हैं और फ्रीज़र में आप हफ्ते के लिए। मैंने यहाँ पे छोटा जार लिया है इसलिए मैं थोड़ा-थोड़ा करके hara dhaniya पीसूँगी, आप एक बारी में भी पीस सकते हैं। थोड़ी सी गाढ़ी है ये, इसमें पानी ऐड कर देंगे। ये चटनी बनानी बहुत आसान है और बहुत tasty लगती है ये, ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को।
हमें इस चटनी की कंसिस्टेंसी मीडियम चाहिए, जैसे कि मैं आपको इस वीडियो में दिखा रही हूँ। तो देखा दोस्तों, घर की बनी फ्रेश hari chutney बिना किसी प्रिजर्वेटिव के कितनी आसानी से बन जाती है। बाज़ार जैसी इसे किसी भी ब्रेकफास्ट, साउथ इंडियन डिश या फिर दाल के साथ सर्व करें। अपने खाने का टेस्ट डबल करें। मिलूंगी ऐसी ही और मज़ेदार recipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care. Don't forget to like, share and subscribe.